हेलो गाइज, मैं ऋषि गुजर आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आज अपन सोल्व करने वाले हैं कृषि पर्यवेक्षक भर्ती के लिए सेकंड मॉडल पेपर, जो कि पूरे एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग सेट किया गया है। इसमें कुल सौ प्रश्न है, जिसमें आपके पंद्रह क्वेश्चन तो हो गए हिंदी के, इसके अलावा इसमें पच्चीस क्वेश्चन हो गए आपके राजस्थान जीके के, साठ क्वेश्चन हो गए एग्रीकल्चर के। जो ये साठ क्वेश्चन एग्रीकल्चर के, इसमें आपके तीनों ही पोर्शन को ऐड किया गया है, एनिमल हस्बेंड्री, हॉर्टिकल्चर और एग्रोनॉमी। कुल तीन सौ नंबर का ये पेपर हो गया। यहाँ पे देखिए नोट लिखा हुआ है, सभी प्रश्नों को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और फिर आपको उत्तर देना है। यहाँ पे आपको है कॉपी पेन लेके साथ में बैठना है और फिर आपको लिखते रहना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, कितने क्वेश्चन गलत हुए हैं, फिर आपको कमेंट में भी बताना है। तो सबसे पहला अपना क्वेश्चन है, पहले आपकी हिंदी की क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। पहला नंबर पे अपने क्वेश्चन है, गवाक्ष शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। आपको बताना है कि गवाक्ष जो शब्द है इसका सही संधि विच्छेद क्या होगा। अपने पास यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है गौ धन अक्ष, सेकंड नंबर पे अपने पास ऑप्शन है गौ धन अक्ष, और थर्ड नंबर पे अपने पास ऑप्शन है गो धन अक्ष, और डी नंबर पे अपने पास ऑप्शन है गवा धन अक्ष। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा। इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, गो धन अक्ष, यानी सी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। गवाक्ष शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा, गोधन अक्ष। इसमें संधि की बात करें तो इसमें यहाँ पे अयादि संधि है। कौन सी संधि है, अयादि संधि है, यह भी आपको ध्यान रखना है। गवाक्ष में अयादि संधि है और इसका संधि विच्छेद गोधन अक्ष हो जाएगा। नेक्स्ट यदि सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो सेकंड अपने पास क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा विकल्प सही है। यहाँ पे देखिए नीचे विकल्प दे रखे हैं, यानी इधर तो संधि विच्छेद दे रखा है और इधर यहाँ पे शब्द दे रखा है, तो इनमें से बताना है कौन सा विकल्प सही है। सबसे पहला नंबर पे अपने पास ऑप्शन है दिक धन मंडल दिग्मंडल, बी नंबर पे अपने पास ऑप्शन है अन्न धन रित अनरत, और फिर सी नंबर पे अपने पास ऑप्शन है मातृधन इच्छा मातृच्छा, और डी नंबर पे अपने पास ऑप्शन है देवीधन अवतरण। तो यहाँ पे देखिए क्या बन गया, दिव्यातरण। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, इनमें से कौन सा विकल्प है वो सही है। तो सोचिए आप अपना आंसर, इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अन्न धन रित है, इसका यहाँ पे देखिए क्या शब्द बन रहेगा, अनृत, यानी बी नंबर का ऑप्शन है यहाँ पे राइट हो जाएगा। ये अन्न धन रित है, इसका क्या हो जाएगा, सही शब्द क्या बनेगा, अनृत। तो यहाँ पे बी नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट यदि थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो थर्ड अपने पास क्वेश्चन है, द्वंद्व समास किस शब्द में नहीं है। यहाँ पे देखिए शब्द दे रखे हैं, इनमें से बताना है कौन से शब्द में द्वंद्व समास नहीं है। सबसे पहले नंबर पे अपने पास ऑप्शन है हरिहर, बी नंबर पे अपने पास ऑप्शन है शीतोष्ण, सी नंबर पे अपने पास यहाँ पे देखिए ऑप्शन है गौरी शंकर, और डी नंबर पे अपने पास ऑप्शन है मंत्री परिषद। तो बताइए देखिए यहाँ पे कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें द्वंद्व समास नहीं है। तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, मंत्री परिषद जो शब्द है इसमें द्वंद्व समास नहीं है। कौन से शब्द में, मंत्री परिषद में। मंत्री परिषद की बात करें तो इसमें कौन सा यहाँ पे समास है, तो मंत्री परिषद है, इसमें कौन सा समास है, इसमें यहाँ पे तत्पुरुष समास है। कौन सा समास है मंत्री परिषद में, तत्पुरुष समास है। आपको ध्यान रखना है, यदि पूछ ले कि मंत्री परिषद में समास बताइए तो मंत्री परिषद में तत्पुरुष समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। इनमें से आपको बहुव्रीहि समास का उदाहरण बताना है। ऑप्शन अपने पास है यथाशक्ति, चंद्रशेखर, राजकुमार और नीलकमल। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा है इनमें से? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा जो चंद्रशेखर है ये बहुव्रीहि समास का उदाहरण है, यानी बी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की बात करें, पाँचवें नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, निश्चल शब्द में उपसर्ग है। आपको निश्चल जो शब्द है इसमें उपसर्ग आपको बताना है। ऑप्शन यहाँ पे अपने पास दे रखा है नी, फिर देखिए यहाँ पे दूसरा वाला नी है, फिर निर और निस। तो बताइए देखिए निश्चल जो शब्द है इसमें उपसर्ग कौन सा है? तो सोचिए देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो निश्चल जो शब्द है इसमें निस उपसर्ग है, कौन सा है? निस उपसर्ग है, आपको ध्यान रखना है। ये आप देख सकते हैं डी वाला ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। निश्चल शब्द में कौन सा उपसर्ग है? निस यहाँ पे उपसर्ग है। नेक्स्ट देखिए छठे नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रत्यय से निर्मित शब्द है। इनमें से आपको प्रत्यय से निर्मित शब्द बताना है। अपेक्षित, अधिशेष, अभियान और अनन्य। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा। इनमें से प्रत्यय से निर्मित शब्द कौन सा है? तो सोचिए आप अपना आंसर। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। अपेक्षित जो शब्द है ये प्रत्यय से निर्मित शब्द है। कौन सा? अपेक्षित शब्द है, ये प्रत्यय से निर्मित शब्द है और इसमें इत प्रत्यय। अपेक्षित में कौन सा प्रत्यय है? इत प्रत्यय है। कौन सा? इत प्रत्यय अपेक्षित में। देखिए अपने पास सातवें नंबर पे क्वेश्चन है, यम का पर्यायवाची शब्द है। इनमें से आपको यम का पर्यायवाची शब्द बताना है। ऑप्शन अपने पास है याग, कार्मुक, किनास और यज्ञ। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा। यम का पर्यायवाची शब्द क्या है? किनास। क्या है? यम का पर्यायवाची शब्द क्या हो यहाँ पे? किनास है, आपको ध्यान रखना है। सी नंबर का ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। इसके अलावा और अपन बात करें तो इसका और पर्यायवाची क्या हो जाएगा? जो यम है इसका सूर्यपुत्र हो जाएगा, अंतक हो जाएगा, धर्मराज हो जाएगा और जीवितेश हो जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है यम का पर्यायवाची शब्द किनास। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है आठवें नंबर पे, सूक्ष्म शब्द का विलोम शब्द लिखिए। सूक्ष्म शब्द है इसका आपसे विलोम शब्द पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन की बात करें तो अपने पास यहाँ पे ऑप्शन दे रखे हैं असूक्ष्म, विशाल, स्थूल और सुशील। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा। सूक्ष्म शब्द का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? स्थूल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? स्थूल। सी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है सुधा और फिर देखिए एक लिखा हुआ है सुद्रा। शब्द युगम का सही अर्थ आपको बताना है। यहाँ पे क्या है? शब्द युगम दे रखा है तो इनका अर्थ भेद आपको बताना है। यहाँ पे देखिए सबसे पहले लिखा है सुधा का मतलब पृथ्वी और इस सुधा का मतलब प्यास। फिर यहाँ पे देखिए सुधा का मतलब चूना और इस सुधा का मतलब पीड़ा, अमृत और भूख। और फिर नेक्स्ट लिखा हुआ है स्वर्ण और उन्माद। तो बताइए देखिए सुधा और सुधा इनका है जो शब्द युगम का अर्थ है वो कौन सा यहाँ पे सही मैच कर रहा है इनमें से, वो आपको बताना है। तो इसका देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस सुधा का मतलब क्या होता है? इस सुधा का मतलब होता है अमृत। क्या होता है? इस सुधा का मतलब अमृत। और इस यहाँ पे जो ये सुधा लिखा हुआ है इसका मतलब होता है भूख। तो सी नंबर का ऑप्शन है यहाँ पे राइट हो जाएगा, यानी अमृत और भूख इन दोनों का सही शब्द युगम का अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो दसवें नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, शुद्ध वर्तनी वाले विकल्प का चयन कीजिए। इनमें से आपको शुद्ध वर्तनी वाला विकल्प है वो चयन करना है, तो आपको इनको ध्यान से देखना है। यहाँ पे देखिए पहले नंबर पे अपने पास दे रखा है चरमोत्कर्ष, फिर यहाँ पे दे रखा है चरमोत्कर्ष, यानी यहाँ पे देखिए डबल मात्रा है और यहाँ पे सिंगल मात्रा है। फिर यहाँ पे देखिए चरमोत्कर्ष दे रखा है और फिर यहाँ पे देखिए चरमोत्कर्ष, यहाँ पे क्या है चर्मो, यहाँ पे देखिए र है, यहाँ पे र है और यहाँ पे देखिए म है, यानी चरमोत्कर्ष। तो इनको अच्छे से देखिए और फिर सोचिए, देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या होगा, इनमें से शुद्ध वर्तनी वाला विकल्प कौन सा है। तो आपने सोच लिया होगा। इसका राइट आंसर की बात करें तो इसका राइट आंसर फर्स्ट वाला ऑप्शन हो जाएगा, चरमोत्कर्ष। क्या हो जाएगा? चरमोत्कर्ष है, फर्स्ट वाला ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है ग्यारहवें नंबर पे, निम्नलिखित में से क्रम भंग संबंधी अशुद्धि वाला वाक्य कौन सा है। इनमें से आपको बताना है कि ऐसा कौन सा वाक्य है जिसमें क्रम भंग संबंधी अशुद्धि है। तो पहले नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, अधिकतर हिंदी के लेखक निर्धन है। और बी वाला अपने पास ऑप्शन है, सहकारिता का अर्थ मिलजुल कर काम करना है, हम रात में भोजन करते हैं, ये आप पर निर्भर है। तो बताइए देखिए इनमें से क्रमभंग संबंधी अशुद्धि वाला वाक्य कौन सा है। आप अपना आंसर सोचिए कि राइट आंसर इसका क्या हो सकता है। तो राइट आंसर की बात करें इस क्वेश्चन की तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा अधिकतर हिंदी के लेखक निर्धन है। फर्स्ट नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। इसमें क्या है, क्रमभंग संबंधी अशुद्धि है। देखिए अपने पास बारहवें नंबर पे क्वेश्चन है, जिसकी भुजाई घुटनों तक लंबी हो वाक्यांश के लिए एक शब्द प्रयुक्त होगा। यानी जिसकी भुजाई घुटने तक लंबी हो तो उसके लिए अपन वाक्यांश के लिए एक शब्द कौन सा प्रयुक्त करेंगे। फर्स्ट नंबर पे अपने पास ऑप्शन है आजानुभुजा, आजानुबाहु, और फिर सी नंबर पे अपने पास यहाँ पे ऑप्शन है अभूतपूर्व, और फिर डी नंबर पे इनमें से कोई नहीं। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो जिसकी भुजाई घुटनों तक लंबी हो तो उसके लिए अपन क्या यूज करते हैं शब्द आजानुबाहु, यानी बी नंबर का ऑप्शन है ये यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट तेरहवें नंबर पे अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, सही पारिभाषिक शब्द नहीं है। इनमें से आपको बताना है कि सही पारिभाषिक शब्द कौन सा नहीं है। सबसे पहले देखिए डिस्पेरिटी यानी असमानता, डिस्पेरेंस यानी विसंगति, और इंटीग्रिटी यानी सत्यनिष्ठा, और प्रेफरेंस यानी प्राथमिकता। तो बताइए देखिए यहाँ पे है सही पारिभाषिक शब्द है वो कौन सा नहीं है, किसका मैच नहीं कर रहा। तो सोचिए आप इसका आंसर क्या हो सकता है। इसके राइट आंसर की बात करें तो इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा प्रेफरेंस। क्या हो जाएगा, ये वाला जो डी वाला ऑप्शन है ये यहाँ पे राइट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए दे रखा है प्रेफरेंस, इसका मतलब क्या होता है, वरीयता होता है। क्या होता है प्रेफरेंस का मतलब, वरीयता होगा। जबकि यहाँ पे प्राथमिकता दे रखा है। प्राथमिकता किसको बोलते हैं, प्राथमिकता तो प्रायोरिटी को बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्राथमिकता किसको बोलेंगे, प्राथमिकता को अपन अंग्रेजी में प्रायोरिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रायोरिटी बोलते हैं। और प्रेफरेंस को अपन क्या बोलते हैं, प्रेफरेंस को अपन बोलते हैं वरीयता। क्या, वरीयता बोलते हैं। तो इसका यहाँ पे ये हो जाएगा, ये मैच नहीं कर रहा यानी डी वाला ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, अत्यधिक गुस्सा आने के लिए सही मुहावरा है। तो यहाँ पे बताइए देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा। ऑप्शन अपने पास है खाल खींचना, खून खोलना, खाक में मिलना और गांठ बांधना। तो अत्यधिक गुस्सा आना मुहावरे का क्या हो जाएगा सही अर्थ आपको बताना है इनमें से। तो अत्यधिक गुस्सा आने का क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा खून खोलना। क्या हो जाएगा, अत्यधिक गुस्सा आना मतलब खून खोलना यहाँ पे राइट हो जाएगा। तो बी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अपने पास क्वेश्चन है, नौ दिन चले अढ़ाई कोस लोकोक्ति का भावार्थ बताइए। यानी नौ दिन चले अढ़ाई कोस लोकोक्ति है, इसका आपको भावार्थ बताना है। ऑप्शन अपने पास है, काम करने की बहुत धीमी गति, पैदल चले चाहे धीरे धीरे ही चले, नौ दिन तक प्रतिदिन अढ़ाई कोस पैदल चलना चाहिए, पैदल न चले समय की बचत करे। तो बताइए देखिए नौ दिन चले अढ़ाई कोस लोकोक्ति का भावार्थ क्या हो जाएगा? तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? काम करने की बहुत धीमी गति। क्या हो जाएगा? काम करने की बहुत धीमी गति होती है तो उसको अपन क्या बोलते हैं? नौ दिन चले अढ़ाई कोस। तो यहाँ पे इसका फर्स्ट नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा। अपने पास सोलहवें नंबर पे क्वेश्चन है, मरुस्थल का सुंदर उद्यान किस झील को कहा जाता है? क्वेश्चन फिर से देखिए, मरुस्थल का सुंदर उद्यान किस झील को कहा जाता है, ये आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास यहाँ पे दे रखे हैं, गजनेर, कोलायत, नंद संबंध और बाल संबंध। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? मरुस्थल का सुंदर उद्यान किस झील को कहा जाता है? तो आपको ध्यान रखना है कोलायत झील को कहा जाता है। किस झील को? कोलायत झील को मरुस्थल का सुंदर उद्यान झील भी कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए सत्रहवें नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, निम्न में से वह नदियां जो केवल दक्षिणी राजस्थान में बहती है वो कौन सी है? ऐसी नदियां जो कि दक्षिणी राजस्थान में बहती है वो नदियां आपको बतानी है। ऑप्शन अपने पास है चंबल रूपारेल, बाणगंगा पार्वती, परवन चंबल और माही और साबरमती। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? आप सोचिए, ऐसी नदियां जो कि केवल दक्षिणी राजस्थान में बहती है कौन सी है? माही और साबरमती। कौन सी नदियां? माही और साबरमती नदियां दक्षिणी राजस्थान में बहती है। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, शीतलहर राजस्थान में किस दिशा से किस दिशा की ओर चलती है? शीतलहर आपको बताना है राजस्थान में किस दिशा से किस दिशा की ओर चलती है। पूर्व से पश्चिम की ओर, पश्चिम से पूर्व की ओर, उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर और उत्तर पश्चिम से दक्षिण पश्चिम की ओर। तो बताइए देखिए शीतलहर राजस्थान में किस दिशा से किस दिशा की ओर चलती है? तो शीतलहर राजस्थान में उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर चलती है, यानी सी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए उन्नीसवें नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, गोड़वाड़ प्रदेश की विशेषता नहीं है। आपको बताना है कि इनमें से गोड़वाड़ प्रदेश की विशेषता कौन सी नहीं है। ऑप्शन अपने पास यहाँ पे दे रखा है खादर प्रदेश, अंतर्वर्ती मैदानी प्रदेश, एकाएक अतिवृष्टि क्षेत्र और प्राकृतिक सेम की समस्या क्षेत्र। तो बताइए देखिए इनमें से गोड़वाड़ प्रदेश की विशेषता कौन सी नहीं है? तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्राकृतिक सेम की समस्या क्षेत्र है, ये गोड़वाड़ प्रदेश की विशेषता नहीं है। प्राकृतिक सेम की जो समस्या होती है ये तो कहाँ पे पाई जाती है? बीकानेर, हनुमानगढ़ और गंगानगर जिले हैं, उनमें ये प्राकृतिक सेम की समस्या पाई जाती है। बाकी ये खादर प्रदेश, अंतर्वर्ती मैदानी प्रदेश और एकाएक अतिवृष्टि क्षेत्र है, ये गोड़वाड़ प्रदेश की विशेषता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अपने, तो नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अपने पास क्वेश्चन है, राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्न में से सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? इनमें से आपको सबसे बड़ा संभाग बताना है क्षेत्रफल की दृष्टि से, जयपुर, कोटा, बीकानेर, भरतपुर। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? बीकानेर संभाग है, ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग है। नेक्स्ट देखिए अपने पास इक्कीसवें नंबर पे क्वेश्चन है, राव चंद्रसेन के शासक बनते ही अकबर ने किसको जोधपुर पर आक्रमण करने के लिए भेजा था? ऑप्शन यहाँ पे देखिए अपने पास दे रखा हुसैन कुली खां, सुल्तान खां, आसफ खां और टोडरमल। तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा हुसैन कुली खां। क्या हो जाएगा? हुसैन कुली खां को अकबर ने जोधपुर पर आक्रमण करने के लिए भेजा था राव चंद्रसेन के शासक बनते ही। तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अपने पास बाईसवें नंबर पे क्वेश्चन है, संपूर्ण रेतीला मरुस्थल कहलाता है। आपको बताना है कि संपूर्ण रेतीला जो मरुस्थल है वो क्या कहलाता है। तो ऑप्शन अपने पास यहाँ पे दे रखा है बबर खां, हम्मादा, इर्ग और रेग। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? संपूर्ण रेतीला मरुस्थल क्या कहलाता है? तो वो इर्ग कहलाता है। क्या कहलाता है? संपूर्ण रेतीला यदि मरुस्थल है तो उसको अपन क्या बोलेंगे? इर्ग बोलेंगे। क्या बोलेंगे? इर्ग बोलेंगे, आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा यदि संपूर्ण पथरीला मरुस्थल है तो उसको अपन क्या बोलेंगे? हम्बादा बोलेंगे। क्या बोलेंगे? हम्बादा। संपूर्ण पथरीला यदि मरुस्थल है तो उसको क्या बोलेंगे अपन? हम्बादा बोलेंगे। इसके अलावा यदि मिश्रित मरुस्थल है तो उसको अपन क्या बोलेंगे? उसको अपन क्या बोलेंगे? उसको अपन रेग बोलेंगे। क्या बोलेंगे? रेग। आपको ध्यान रखना है, यदि मिश्रित मरुस्थल है तो उसको अपन क्या बोल देंगे? रेग बोल देंगे। संपूर्ण रेतीला मरुस्थल है तो उसको अपन इर्ग बोल देंगे और यदि संपूर्ण पथरीला मरुस्थल है तो उसको अपन हम्बादा बोल देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें तो नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अपने पास क्वेश्चन है तेईसवें नंबर पे, राजस्थान में जट पट्टी के लिए प्रसिद्ध गांव कौन सा है? जट पट्टी के लिए प्रसिद्ध गांव आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास है सालावास जोधपुर, लवान दौसा, टांकला नागौर और जसोल बाड़मेर। तो राजस्थान में जटपट्टी के लिए प्रसिद्ध गांव कौन सा है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जसोल बाड़मेर है, ये जटपट्टी के लिए प्रसिद्ध गांव है। नेक्स्ट देखिए अपने पास चौबीसवें नंबर पे क्वेश्चन है, निम्न में से कान में पहने जाने वाला आभूषण है। इनमें से आपको कान में पहने जाने वाला आभूषण बताना है। ऑप्शन यहाँ पे देखिए अपने पास दे रखा है पूछिया, बारेट, बुलाका और अनंत। तो बताइए देखिए कान में पहने जाने वाला आभूषण इनमें से कौन सा है? बारेट जो आभूषण है ये कान में पहने जाने वाला आभूषण है। बी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए पच्चीसवें नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, किसे राज्य का आत्मनिर्भर दुर्ग कहा जाता है? ऑप्शन अपने पास दे रखे हैं चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, आमेर का किला, जैसलमेर का किला। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? किसे राज्य का आत्मनिर्भर दुर्ग कहा जाता है? तो चित्तौड़गढ़ का जो दुर्ग है इसे आत्मनिर्भर दुर्ग कहा जाता है। फर्स्ट नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट अपने छब्बीसवें नंबर पे क्वेश्चन है, जयपुर जिले के किस स्थान के मीठे प्याज प्रसिद्ध है वो आपको बताना है। सांगानेर के, कालाडेरा के, गोंदी के और चौमू के। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? जयपुर जिले के गोंदी के प्याज है ये प्रसिद्ध है, आपको ध्यान रखना है। मीठे प्याज प्रसिद्ध है कहाँ के? गोंदी के प्रसिद्ध है। देखिए अपने पास क्वेश्चन है, केला पानी पवित्र तीर्थ स्थल कहाँ स्थित है? आपको बताना है केला पानी पवित्र जो तीर्थ स्थल है ये कहाँ है। तो यहाँ पे देखिए अपने पास ऑप्शन दे रखा है डूंगरपुर, चित्तौड़गढ़, नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे ऑप्शन है बांसवाड़ा और फिर नेक्स्ट अपने झालावाड़। तो ये कहाँ पे है? केला पानी जो पवित्र तीर्थ स्थल है ये बांसवाड़ा में है। कहाँ पे है? बांसवाड़ा में है। सी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो किस जनजाति का उल्लेख मत्स्य पुराण में मिलता है? आपको बताना है ऐसा कौन सी जनजाति है जिसका उल्लेख मत्स्य पुराण में मिलता है। डामोर, भील, ग्रासिया और मीणा। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? तो आपको ध्यान रखना है मीणा जनजाति है, इसका उल्लेख मत्स्य पुराण में मिलता है, यानी डी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, मोंदरा माता के नाम से जाने जाने वाली लोक देवी कौन सी है? किसके नाम से? मोंदरा माता के नाम से जानी जाने वाली लोक देवी कौन सी है? सच्चिया माता, सुधा देवी, सकराय माता और आशापुरी माता। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? आशापुरी जो माता है ये मोंदरा माता के नाम से जानी जाती है, तो डी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वाद्य यंत्र तत्व वाद्य यंत्र नहीं है? इनमें से आपको बताना है कि कौन सा वाद्य यंत्र तत्व वाद्य यंत्र नहीं है। ऑप्शन अपने पास है सतारा, इकतारा, भपंग, तंदूरा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सतारा है, ये तत्व वाद्य यंत्र नहीं है। सतारा कौन सा वाद्य यंत्र है? तो आपको ध्यान रखना है सतारा है सुशिर वाद्य यंत्र है। कौन सा वाद्य यंत्र है? सतारा सुशिर वाद्य यंत्र है। बाकी ये सब है, ये तीनों ये तत्व वाद्य यंत्र है। सतारा है ये सुशिर वाद्य यंत्र है। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर मारवाड़ रियासत का शासक कौन था? तो आपको बताना है, क्या बताना है? अठारह सौ सत्तावन के समय जोधपुर की जो रियासत थी उसके शासक कौन थे? तो यहाँ पे देखिए अपने पास ऑप्शन है जसवंत सिंह सेकंड, अजीत सिंह, भगत सिंह और तखत सिंह। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर के जो शासक थे वो कौन थे? तखत सिंह थे, यानी डी नंबर का ऑप्शन है यहाँ पे राइट हो जाएगा, आपको अच्छे से ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, राजपूताने के किस राजघराने ने प्रजामंडल को संरक्षण दे रखा था? क्या बताना है आपको? राजपूताना के किस राजघराने ने प्रजामंडल को संरक्षण दे रखा था? ऑप्शन अपने पास है जैसलमेर, अलवर, जयपुर और बीकानेर। तो बताइए देखिए राजपूताना के किस राजघराने ने प्रजामंडल को संरक्षण दे रखा था? तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? बीकानेर इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, इतिहासकार डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने किस राजा को कान का कच्चा कहा था? आपको बताना है कि डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा है, उन्होंने किस राजा को कान का कच्चा कहा था? राय सिंह को, जसवंत सिंह को, अजीत सिंह को और अभय सिंह को। तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा अजीत सिंह। अजीत सिंह को है डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने कान का कच्चा कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, ऋषि पंचमी का त्यौहार कब मनाया जाता है? आपको बताना है ऋषि पंचमी का जो त्यौहार है वो कब मनाते हैं? भाद्रपद शुक्ल पंचमी को, भाद्रपद कृष्ण पंचमी को, सावन शुक्ल पंचमी को और भाद्रपद कृष्ण पंचमी को। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऋषि पंचमी का त्यौहार भाद्रपद शुक्ल पंचमी को मनाते हैं। फर्स्ट नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, एक थंबा महल कहाँ स्थित है? आपको बताना है एक थंबा महल है ये कहाँ पे है? ऑप्शन अपने पास है यहाँ पे डूंगरपुर में, सिरोही में। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है जोधपुर और बीकानेर। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? एक थंबा जो महल है ये कहाँ पे है? यहाँ पे देखिए ऑप्शन आप फिर से देख लीजिए, डूंगरपुर, सिरोही, जोधपुर और बीकानेर। तो एक थंबा महल है जोधपुर में, कहाँ पे है? एक थंबा महल जोधपुर में है।
नेक्स्ट देखिए अपने पास छत्तीसवें नंबर पे क्वेश्चन है, पशु पक्षियों को महत्व देने वाली चित्रशैली कौन सी है? यानी पशु पक्षियों को महत्व देने वाली चित्रशैली आपको बतानी है। ऑप्शन अपने पास है कोटा, जयपुर, अलवर, बूंदी। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बूंदी जो शैली है ये पशु पक्षियों को महत्व देने वाली चित्रशैली है। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे देखिए सैंतीसवें नंबर पे एक क्वेश्चन है कि लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया नामक ग्रंथ किसने लिखा था, ये आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास यहाँ पे दे रखा है, आप देख सकते हैं L P Tessitore, colonel James Tod, George Abraham Grierson और अबुल फजल। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा जॉर्ज अब्राहिम ग्रियर्सन है, ये लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया के नामक ग्रंथ के लेखक है। तो यानी सी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अड़तीसवें नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, कुंभा को संगीत कला में निपुण होने पर कौन सी उपाधि दी गई थी, यह आपको बताना है। यहाँ पे देखिए सबसे पहले अपने पास ऑप्शन है अभिनव भट्टाचार्य, राणो रासो, परम गुरु और राय रायण। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कुंभा को संगीत कला में निपुण होने पर कौन सी उपाधि दी गई थी, कौन सी दी गई थी? सोचिए देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका यहाँ पे देखिए राइट आंसर हो जाएगा अभिनव भट्टाचार्य की उपाधि यहाँ पे दी गई थी। किसकी? अभिनव भट्टाचार्य की। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है थर्टी नाइन नंबर पे, मरु केसरी नाम से कौन विख्यात हुए थे, ये आपको बताना है। किसके नाम से? मरु केसरी के नाम से। ऑप्शन अपने पास है भामाशाह, जसवंत सिंह। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है दुर्गादास और फिर नेक्स्ट दे रखा है अजीत सिंह। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो मरु केसरी के नाम से कौन विख्यात हुए थे? दुर्गादास जी है, ये मरु केसरी के नाम से विख्यात हुए थे। सी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास एक क्वेश्चन है चालीसवें नंबर पे, किस शासक की मृत्यु होने पर औरंगजेब ने कहा था कि आज कुरुफ का दरवाजा टूट गया है? ऑप्शन अपने पास यहाँ पे है राणा राज सिंह, महाराजा जसवंत सिंह फर्स्ट, दुर्गादास राठौड़ और जसवंत सिंह सेकंड। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा। औरंगजेब ने किसके बारे में कहा था कि आज कुरुफ का दरवाजा टूट गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? महाराजा जसवंत सिंह फर्स्ट के बारे में है, औरंगजेब ने ऐसा कहा था कि आज कुरुफ का दरवाजा टूट गया है। नेक्स्ट अपने पास इकतालीसवें नंबर पे क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री निःशुल्क पशुधन दवा योजना की शुरुआत कब हुई थी, यह आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास है अगस्त 2010 में, अगस्त 2012 में और फिर अगस्त 2020 में और अगस्त 2022 में। तो बताइए देखिए मुख्यमंत्री निःशुल्क पशुधन दवा योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? अगस्त 2012 में मुख्यमंत्री निःशुल्क पशुधन दवा योजना की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अपने पास क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा लघु दिवस वाला पौधा है? आपको बताना है कि शॉर्ट डे प्लांट इनमें से कौन सा है। ऑप्शन अपने पास है बाजरा, आलू, चना, गेहूं। तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? यानी शॉर्ट डे प्लांट कौन सा है इनमें से? बाजरा है, ये एसडीपी यानी शॉर्ट डे प्लांट है, तो इसका फर्स्ट वाला ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अपने पास तियालीस नंबर पे क्वेश्चन है, निम्न में से किस जैव उर्वरक को दलहनी फसलों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए उपयोग कर सकते हैं? ऑप्शन अपने पास है माइकोराइजा, राइजोबियम, एजेटोबैक्टर और एंजोस्पाइरिलियम। तो ये तो किसी का गलत नहीं होना चाहिए, ये तो सबका सही होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राइजोबियम। क्या हो जाएगा? राइजोबियम। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, निम्न में से किस संस्तर में पोषक तत्व गतिशील होकर निक्षालित हो जाते हैं? ऑप्शन अपने पास है ओ, ए, बी और ई। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा संस्तर है जिसमें पोषक तत्व गतिशील होकर निक्षालित हो जाते हैं? तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ई संस्तर है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, मृदा की भौतिक, रासायनिक एवं जैविक शक्ति का जो योग है उसको अपन क्या बोलते हैं, ये आपको बताना है। क्या बताना है? मृदा की भौतिक, रासायनिक एवं जैविक शक्ति के योग को अपन क्या बोलते हैं? मृदा उत्पादकता, मृदा उर्वरता, उपज और मृदा निर्माण। तो क्या बोलते हैं मृदा की भौतिक, रासायनिक एवं जैविक शक्ति के योग को क्या बोलते हैं? मृदा उर्वरता बोलते हैं। यानी यहाँ पे बी नंबर का ऑप्शन है, ये राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, छियालीस नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, यूरिया उर्वरक प्रदान करता है बीस परसेंट नाइट्रोजन, अट्ठारह परसेंट नाइट्रोजन, सोलह परसेंट नाइट्रोजन और छियालीस परसेंट नाइट्रोजन। तो यूरिया उर्वरक है ये छियालीस परसेंट नाइट्रोजन है प्रदान करता है। कितना यूरिया है वो छियालीस परसेंट नाइट्रोजन प्रदान करता है। अपने पास क्वेश्चन है, पौधों के लिए निम्न में से गंधक यानी सल्फर का साधन है। आपको बताना है कि इनमें से पौधों के लिए सल्फर का साधन कौन सा है? एसएसपी, गंधक तत्व, जिप्सम और उपरोक्त सभी। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। ये सभी है, ये क्या करते हैं, पौधों के लिए सल्फर का साधन है। तो आपको ध्यान रखना है अच्छे से। नेक्स्ट देखिए अड़तालीस नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पोषक तत्व पौधों के लिए ऊर्जा के स्रोत के रूप में जाना जाता है? इनमें से आपको बताना है कि कौन सा पोषक तत्व है जो कि पौधों की ऊर्जा के स्रोत के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन अपने पास है नाइट्रोजन, पोटास, नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे ऑप्शन है फास्फोरस और सल्फर। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, ऐसा कौन सा तत्व है जो कि पौधों के लिए ऊर्जा स्रोत के रूप में जाना जाता है। तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा फास्फोरस। फास्फोरस जो तत्व है ये पौधों में ऊर्जा स्रोत के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं निम्न में से कौन सा एक सूक्ष्म तत्व है। उनचास नंबर पे क्या क्वेश्चन है कि इनमें से आपको सूक्ष्म तत्व बताना है, हाइड्रोजन, गंधक, जस्ता और मैग्नीशियम। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, जस्ता है, ये सूक्ष्म तत्व है। कौन सा जस्ता क्या है, जस्ता एक सूक्ष्म तत्व है। नेक्स्ट देखिए अपने पास पचास नंबर पे क्वेश्चन है, निम्न में से द्वितीयक भू परिष्करण का उदाहरण नहीं है। इनमें से आपको बताना है कि द्वितीयक भू परिष्करण का उदाहरण कौन सा नहीं है। सबसे पहले अपने पास ऑप्शन है गहरी जुताई, हेरोइंग, बुहाई और पाटा लगाना। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, गहरी जुताई है, ये द्वितीयक भू परिष्करण का उदाहरण नहीं है। फर्स्ट वाला ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए इक्यावन नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, ग्रो आउट परीक्षण निर्धारित करने के लिए आयोजित किया जाता है। ग्रो आउट परीक्षण किसके लिए करते हैं? अंकुरण प्रतिशत के लिए, बीज ओज के लिए, आनुवंशिक शुद्धता के लिए, उपरोक्त सभी। इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए। देखिए ग्रो आउट परीक्षण किसके लिए करते हैं? आनुवंशिक शुद्धता के लिए ग्रो आउट परीक्षण करते हैं। कि बावन नंबर पे अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, दालों के लिए हानि रहित शाकनाशी है। इनमें से आपको दालों के लिए हानि रहित शाकनाशी बताना है। मेटोक्यूरोन, टू फोर डी, ब्यूटाक्लोर और पेंडीमेथालिन। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? दालों के लिए हानि रहित शाकनाशी इनमें से कौन सा है? पेंडीमेथालिन। कौन सा है? पेंडीमेथालिन। इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, असिंचित क्षेत्रों के लिए सरसों की बीज दर प्रति हेक्टर रखते हैं। असिंचित क्षेत्रों के लिए सरसों की बीज दर आपको बताना है प्रति हेक्टर कितने रखते हैं। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन दे रखा है दो से तीन किलो, यहाँ पे है चार से पाँच किलो है, इसको सही करिएगा। फिर यहाँ पे छः से सात किलो और आठ से नौ किलो। तो बताइए देखिए असिंचित क्षेत्रों के लिए सरसों की बीज दर कितनी रखते हैं? चार से पाँच किलो रखते हैं। बी वाला ऑप्शन है यहाँ पे राइट हो जाएगा। असिंचित क्षेत्रों के लिए सरसों की बीज दर चार से पाँच किलो रखेंगे। नेक्स्ट देखिए चौवन नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, सी आर आई अवस्था किस फसल से संबंधित है? ऑप्शन अपने पास दे रखा है गेहूं, चना, धान, बाजरा। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी आर आई अवस्था है ये किस फसल से संबंधित है? गेहूं की फसल से संबंधित है, जो कि गेहूं की बुआई के इक्कीस दिन बाद ये आती है सी आर आई स्टेज, तो ये गेहूं से संबंधित है। पचपन नंबर पे अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, कुसुम का वानस्पतिक नाम होगा। कुसुम है इसका आपको बोटेनिकल नाम बताना है। ऑप्शन अपने पास है कॉर्थेमस डिक्टोरियम, लाइनम यूसिटेटिसियम, रिसिनस क्यूमिनस और इरुका सेटाइवा। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? कुसुम का वानस्पतिक नाम क्या हो जाएगा? कार्थेमस डिक्टोरियम। क्या हो जाएगा? कार्थेमस डिक्टोरियस है, ये कुसुम का वानस्पतिक नाम है। लाइनम यूसिटेटिसियम है, ये किसका नाम है? तो ये अलसी का बोटेनिकल नाम है, आपको ध्यान रखना है, अलसी का बोटेनिकल नाम लाइनम यूसिटेटिसियम। इसके अलावा रिसिनस क्यूमिनस है, ये किसका है? अरंडी, अरंडी का बोटेनिकल नाम है रिसिनस क्यूमिनस। इरुका सेटाइवा है, ये किसका है? तो ये तारामीरा का है। इरुका सेटाइवा है, ये तारामीरा का बोटेनिकल नेम है। तो ये आपको सब पता चल गया होगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, गरिमा, सपना, मल्लिका, शिवालिका किस फसल की किस्में है? यानी गरिमा, सपना, मल्लिका, शिवालिका है, ये किस्में बतानी है। ऑप्शन अपने पास है मसूर, सोयाबीन, अरहर, चना। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? तो ये सब है मसूर की किस्में हो गई। किसकी किस्में है ये? ये सब मसूर की किस्में है, आपको ध्यान रखना। गरिमा, सपना, मल्लिका, शिवालिका मसूर की किस्में है। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, तिल फसल किस कुल से संबंधित है? तिल का आपसे कुल पूछा गया है। ऑप्शन अपने पास यहाँ पे दे रखा है एस्ट्रेसी, पेडालिएसी, यूफोरबिएसी और नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे ऑप्शन है फेबेसी। तो बताइए देखिए तिल का जो कुल है वो क्या होगा? तो तिल का कुल क्या होगा? तिल पेडालिएसी कुल से संबंधित है, यानी बी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है, तिल का कुल पूछ ले तो पेडालिएसी हो जाएगा। अट्ठावन नंबर पे क्वेश्चन है, कपास किस कुल का पौधा है? आपको बताना है कि कपास है ये किस कुल का है? क्रूसीफेरी, मालवेसी, एनाकार्डियसी और सोलेनेसी। तो बताइए देखिए ये भी सबको पता होगा, कपास है किस कुल का पौधा है? कपास मालवेसी कुल का पौधा है, आपको ध्यान रखना है। आपको लग रहा होगा कि क्वेश्चन बहुत ही बेसिक है, लेकिन आपके एग्जाम में ऐसे ही बेसिक क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं। धीरे धीरे अपन लेवल बढ़ाएंगे, लेकिन अभी शुरुआत है तो क्वेश्चन थोड़े बेसिक से अपन स्टार्ट करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए 59 नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, बंकर, कोचमैन और अल्जेरियन है, ये किसमें किसकी है ये आपको बताना है। जई की है, रिजका की है, बरसीम की है या सोयाबीन की है। तो बताइए देखिए बंकर, कोचमैन और अल्जेरियन है, ये किस फसल की किस्में है, सोचिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो ये सब है जई की किस्में। किसकी किस्में है ये? जई की किस्में है, बंकर, कोचमैन, अल्जेरियन। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, सामान्य मेथी की प्रति हेक्टेयर कितनी बीज की आवश्यकता होती है। मेथी की आपसे सीड रेट पूछी गई है, बीस से पच्चीस किलो, पैंतीस से चालीस किलो, पच्चीस से तीस किलो और तीस से पैंतीस किलो। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा। सामान्य मेथी की प्रति हेक्टेयर सीड रेट कितनी रखते हैं ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बीस से पच्चीस किलो है मेथी की सामान्यता सीड रेट रखते हैं प्रति हेक्टेयर। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, भारत द्वारा सर्वाधिक कौन सा फल निर्यात किया जाता है। क्या बताना है आपको कि भारत में कौन सा फल सबसे ज़्यादा निर्यात किया जाता है। ऑप्शन अपने पास है केला, आम, अंगूर, सेब। तो बताइए इसका राइट आंसर है क्या हो जाएगा। इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आम। आम का सर्वाधिक निर्यात भारत करता है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अपने पास एक क्वेश्चन है, जल में घुलनशील विटामिन है। जल में घुलनशील विटामिन आपको बताना है, vitamin A one, vitamin B, vitamin C और विटामिन बी व सी दोनों। तो बताइए देखिए जल में घुलनशील विटामिन कौन सी है। तो जल में घुलनशील विटामिन हो जाएगी बी और सी। कैसे ध्यान रखेंगे, तो जल का मतलब क्या हो गया वाटर, वाटर मतलब डब्लू, तो डब्लू से आपको ध्यान रखना है W B C, W B C, W का मतलब वाटर और बी और सी है ये जल में घुलनशील विटामिन है। बाकी और जो विटामिन है ये किसमें, वसा में घुलनशील है। तो ये दोनों बी और सी विटामिन है। डब्ल्यू बी सी ध्यान रखना, वाटर में घुलनशील विटामिन कौन सी है, डब्ल्यू बी सी, यानी बी और सी, तो इनसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, टमाटर का लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है। टमाटर का लाल रंग आपको बताना है, कैरोटीन, लाइकोपिन, टेंजरीन और प्रोलाइकोपिन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, लाइकोपिन के कारण टमाटर का लाल रंग होता है। तो नेक्स्ट देखिए अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, एक किसान एक हेक्टेयर में अमरूद का बाग पंचकोणीय विधि से लगाना चाहता है। यदि अमरूद के पौधे की दूरी आठ इंटू आठ मीटर हो तो मुख्य पौधों की कुल संख्या बताइए। यहाँ पे देखिए अपने पास ऑप्शन दे रखे हैं दो सौ सतहत्तर के लगभग, दो सौ छप्पन के लगभग, एक सौ छप्पन के लगभग और दो सौ छियालीस के लगभग। तो इसका यहाँ पे राइट आंसर कितना हो जाएगा, दो सौ सतहत्तर के लगभग यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। पूरा इस क्वेश्चन को अपन डिटेल में करके देख लेते हैं कि दो सौ सतहत्तर इसका आंसर कैसे आया। अब अपन है सबसे पहले है वर्गाकार विधि से पौधों की संख्या ज्ञात करेंगे, क्योंकि जो पंचकोणीय विधि है उसमें अपन पहले वर्गाकार विधि से पौधों की संख्या ज्ञात करेंगे, फिर आपको पता होगा पंचकोणीय विधि में पूरक पौधे लगाते हैं, फिर पूरक पौधों की संख्या अपन निकाल लेंगे, फिर वर्गाकार और जो पूरक पौधों की संख्या आएगी उनको दोनों को ऐड कर देंगे तो वो पंचकोणीय विधि से अपने पौधों की संख्या आ जाएगी। तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, वर्गाकार विधि में पौधों की संख्या का यहाँ पे देखिए फॉर्मूला दे रखा है। वर्गाकार विधि का यहाँ पे फॉर्मूला क्या होता है, क्षेत्रफल इंटू आर इंटू पी। तो ये फॉर्मूला होता है वर्गाकार विधि का पौधों की संख्या ज्ञात करने का। क्या होता है, क्षेत्रफल बटा आर इंटू पी। तो यहाँ पे देखिए क्षेत्रफल अपने पास कितना है, एक हेक्टर, एक हेक्टर में कितना होता है, एक हज़ार यहाँ पे आ गया। और आर इंटू पी कितनी है, आठ इंटू आठ, कितनी है, आठ इंटू आठ यहाँ पे आर इंटू पी है। तो ये अपन ने ऐसे का ऐसे फॉर्मूले में ऐड कर दिया। फिर देखिए नेक्स्ट है अपने एक हज़ार में चौंसठ का अपन भाग देंगे। चौंसठ कहाँ से आया, आठ इंटू आठ कितने होते हैं, चौंसठ। तो जैसे अपन इसमें भाग देंगे तो एक सौ छप्पन अपने पौधे आ जाएंगे। अब एक सौ छप्पन पौधे अपने वर्गाकार विधि से आए हैं, तो लेकिन अब अपन को क्या करना है, पंचकोणीय विधि से निकालना है। तो पंचकोणीय विधि में पूरक पौधे लगते हैं, तो पूरक पौधे और निकालने हैं, फिर इन दोनों को अपन ऐड कर देंगे। तो पूरक पौधे अपन निकालते हैं। पूरक पौधे निकालने के लिए देखिए यहाँ पे पूरक पौधों का एक फॉर्मूला होता है निकालने का, लंबाई में लाइनों की संख्या माइनस वन इंटू चौड़ाई में लाइनों की संख्या माइनस वन, ये फॉर्मूला होता है और इस फॉर्मूले से अपन पूरक पौधों की संख्या निकाल सकते हैं। अब देखिए आपको एक बात ध्यान रखनी है कि जो अपना बाग है, बाग में अपने लंबाई और चौड़ाई की बात करें तो लंबाई और चौड़ाई कितनी है, सौ मीटर। तो देखिए बाग अपना लंबा है और सौ मीटर ये बाग चौड़ा है। एक हेक्टेयर मतलब सौ मीटर लंबा और सौ मीटर चौड़ा अपना ये बाग है। तो अब अपन को क्या करना है, लाइनों की संख्या ज्ञात करनी है लंबाई और चौड़ाई में कि यहाँ पे कितनी लाइनें बनी हुई है। तो इसके लिए अपन क्या करेंगे, यहाँ पे अपने सौ है, सौ में अपन भाग देंगे आठ का। अब आठ कहाँ से आया, तो आठ अपने क्या थी, रो भी आठ ही थी, प्लांट भी आठ ही थे, तो अपन सौ में आठ का भाग देंगे। जैसे सौ में अपन आठ का भाग देते हैं तो अपने लंबाई में लाइनों की संख्या कितनी आ गई, बारह। और इसके अलावा चौड़ाई में भी लाइनों की संख्या कितनी आ गई, बारह। कितनी आ गई लंबाई और चौड़ाई में लाइनों की संख्या बारह बारह आ गई। तो अपन इनको फॉर्मूले में रख देंगे, बारह माइनस वन इंटू बारह माइनस वन। तो यहाँ पे कितने बच गए, फिर बारह में से एक गया तो ग्यारह इंटू ग्यारह, ग्यारह को ग्यारह से इंटू किया तो अपने एक सौ इक्कीस आ गया। अब ये अपने आ गए एक सौ इक्कीस के आगे पूरक पौधे आ गए। तो एक सौ इक्कीस को और एक सौ छप्पन अपने क्या है, एक सौ छप्पन अपने वर्गाकार विधि से पौधों की संख्या निकाली थी, दोनों को अपन ऐड करेंगे जोड़ेंगे तो दो सौ सतहत्तर अपने पौधे आएंगे। इस तरह से हम है पंचकोणीय जो विधि है उससे अपन पौधों की संख्या निकाल सकते हैं। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है पैंसठ नंबर पे, लैंगिक विधि से तैयार पौधे कहलाते हैं। आपको बताना है कि लैंगिक विधि से जो पौधे तैयार होते हैं उनको क्या बोलते हैं, मूलवृंत, मातृ पौधे, बीजू पौधे और साइन पौधे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बीजू पौधे बोलते हैं। लैंगिक विधि से जो पौधे तैयार होते हैं उनको क्या बोलते हैं अपन, बीजू पौधे। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे एक क्वेश्चन है, भंडारण में प्याज का अंकुरण रोकने के लिए उपयोगी है, क्या उपयोगी है ये आपको बताना है, थायूरिया, मेलिकाइड्रेजाइड, एन ए ए और सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, भंडारण में प्याज का अंकुरण रोकने के लिए मेलिक हाइड्रोजाइड का अपन यूज करते हैं, बी वाला ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, फलों को पकाने के लिए काम में आने वाला वृद्धि नियंत्रक है। फलों को पकाने के लिए क्या काम में लेते हैं वो आपको बताना है, I B A, N A A, ethylene या इथरेल और टू फोर डी। तो फलों को पकाने के लिए कौन सा अपन वृद्धि नियंत्रक काम में लेते हैं, इथाइलिन या इथरेल काम में लेते हैं, सी वाला ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, इपिकोटाइल ग्राफ्टिंग या फिर स्टोन ग्राफ्टिंग मुख्य रूप से किस फल में की जाती है? आपको बताना है इपिकोटाइल ग्राफ्टिंग या फिर स्टोन ग्राफ्टिंग है ये किस फल में मुख्य रूप से की जाती है, अमरूद में, अनार में, बेर में या फिर आम में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आम में ये ग्राफ्टिंग की जाती है, एपिकोटाइल या स्टोन ग्राफ्टिंग। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, चिकन एंड हेन डिसऑर्डर दैहिक व्याधि किस फल में होती है? आपको बताना है कि चिकन एंड हेड डिसऑर्डर किस फल में होती है, किन्नों में, अंगूर में, खजूर में, आंवला में। तो किस में होती है ये? अंगूर में होती है। किस में होती है? अंगूर में होती है। और किसकी कमी से होती है? तो बोरोन की डेफिशिएंसी से ये विकार हो जाता है। क्या चिकन एंड हेड विकार है, ये बोरोन की कमी से होता है अंगूर में। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, एल उनचास किस्म अमरूद की है, जिसका अन्य नाम क्या है? ये आपको बताना है कि एल उनचास जो अमरूद की किस्म है इसका अन्य नाम क्या है। इलाहाबाद सफेदा, सीडलेस गोवा, सरदार अमरूद और सफेद जाम। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एल उनचास अमरूद की किस्म है, इसका अन्य नाम क्या है? सरदार अमरूद। क्या है? सरदार अमरूद भी इसका नाम है एल उनचास का। तो अपने इकहत्तर नंबर पे क्वेश्चन है, खजूर में परागण होता है, ये आपको बताना है। हवा द्वारा, कृत्रिम रूप से, कीटों द्वारा या फिर सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? खजूर में परागण कौन सा होता है? खजूर में कृत्रिम रूप से परागण करवाया जाता है, खजूर में हैंड पॉलिनेशन होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी वाला ऑप्शन, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा खजूर में कृत्रिम रूप से परागण होता है। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, ब्लड रेड किस्म है। ब्लड रेड किस्म किसकी है ये आपको बताना है, अनार की, आम की, अमरूद की, माल्टा की। तो ब्लड रेड किस्म माल्टा की किस्म है। किसकी है ब्लड रेड? माल्टा की किस्म है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अपने पास क्वेश्चन है, बेर में फलन समय। आपसे क्या पूछा जा रहा है? बेर में फलन का समय पूछा जा रहा है। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन अपने पास है जनवरी से मार्च, अप्रैल से मई, जून से जुलाई और अगस्त से सितंबर। तो बेर में फलन का समय क्या है? जनवरी से मार्च है, बेर में फलन का समय है। फर्स्ट नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है ये आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास है लखनऊ, कानपुर, नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे ऑप्शन है वाराणसी, मेरठ। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर क्या होगा? भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? वाराणसी में। कहाँ पे है? वाराणसी में। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, मिर्च में तीखापन का कारण है। तो ऑप्शन अपने पास है सोलेनिन, कैप्सेनिन, इसके अलावा एलाइल प्रोपिल डाइसल्फाइड और केरोटिन। तो मिर्च में तीखापन का क्या कारण होता है? कैप्सेसिन। क्या होता है? कैप्सेसिन है, ये मिर्च में तीखापन का कारण होता है। इसके अलावा मिर्च का लाल रंग आपसे पूछ ले तो कैप्सेथिन क्या होता है? कैप्सेथिन के कारण मिर्च का लाल रंग होता है। इनमें आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि मिर्च का तीखापन तो कैप्सेसिन के कारण होता है और मिर्च का लाल रंग कैप्सेथिन के कारण होता है। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, बैंगन की प्रति हेक्टर बीज दर रखते हैं। बैंगन की बीज दर आपसे पूछी गई है सौ से दो सौ ग्राम प्रति हेक्टर, चार सौ से पाँच सौ ग्राम, नौ सौ से एक हज़ार ग्राम और पाँच किलो प्रति हेक्टर। तो बताइए देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा चार सौ से पाँच सौ ग्राम प्रति हेक्टर है बैंगन की बीज दर रखते हैं। सतहत्तर नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, सफेद मूसली की बीज दर प्रति हेक्टर रखते हैं। आपको बताना है सफेद मूसली की सीड रेट कितनी रखते हैं। ऑप्शन अपने पास है चार से छह क्विंटल प्रति हेक्टर, छह से आठ क्विंटल प्रति हेक्टर, आठ से दस क्विंटल प्रति हेक्टर, दस से बारह क्विंटल प्रति हेक्टर। तो सफेद मूसली की बीज दर कितनी रखेंगे? चार से छह क्विंटल प्रति हेक्टर अपन सफेद मूसली की बीज दर रखते हैं। यानी इसके क्या रखते हैं अपन? टुकड़े यूज में लेते हैं, तो वो कितने लेंगे? चार से छह क्विंटल प्रति हेक्टर अपन यूज में लेंगे सफेद मूसली के बीज के रूप में। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, टमाटर सॉस के परिरक्षण हेतु अपन कौन सा रसायन यूज में लेते हैं? क्या है? टमाटर सॉस परिरक्षण हेतु रसायन आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास है सिरका, पानी, चीनी, ग्लूकोज। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? सिरका है टमाटर के परिरक्षण के लिए अपन यूज लेते हैं। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है 79 नंबर पे, फल तरकारी परिरक्षण प्रौद्योगिकी पुस्तक के लेखक कौन है? क्या बताना है आपको? फल तरकारी परिरक्षण प्रौद्योगिकी पुस्तक है, इसके लेखक कौन है? Doctor P K Singh, doctor Sadashiv Nair, doctor B P Pal और इसके अलावा सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर सदाशिव नायर है, ये फल तरकारी परिरक्षण प्रौद्योगिकी पुस्तक के लेखक है। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अपने पास क्वेश्चन है, गुलाब की कटाई छटाई का उपयुक्त समय है। क्या क्वेश्चन है? गुलाब की कटाई छटाई का उपयुक्त समय आपसे पूछा गया है। तो अक्टूबर, जनवरी, सितंबर और अप्रैल। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अक्टूबर माह है, ये गुलाब की कटाई छटाई का उपयुक्त समय है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, पशु विज्ञान एवं पशु पोषण परियोजना निदेशालय कहाँ स्थित है, यह आपको बताना है। क्या बताना है? पशु विज्ञान एवं पशु पोषण परियोजना निदेशालय है, ये कहाँ पे है? करनाल में, बेंगलोर में, हिसार में और इज्जत नगर में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पशु विज्ञान एवं पशु पोषण परियोजना निदेशालय कहाँ पे स्थित है? ये बेंगलोर में है। कहाँ पे है ये? बेंगलोर में है। बी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, बीकानेर में स्थित पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान महाविद्यालय की स्थापना कब हुई थी, ये आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास यहाँ पे है उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ सत्तासी में, उन्नीस सौ छियासठ में, इसके बाद नेक्स्ट अपने पास ऑप्शन है उन्नीस सौ निन्यानवे में। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन में है, बीकानेर में स्थित पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान महाविद्यालय की स्थापना हुई थी, तो उन्नीस सौ चौवन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, सपरेटा दूध का अपेक्षित घनत्व आपसे पूछा गया है। क्या पूछा गया है? सपरेटा जो दूध होता है उसका अपेक्षित घनत्व। तो यहाँ पे ऑप्शन अपने पास है एक पॉइंट जीरो दो पाँच, एक पॉइंट जीरो तीन सात, एक पॉइंट जीरो तीन जीरो और एक पॉइंट जीरो नौ तीन। तो बताइए देखिए जो सेपरेटा दूध होता है उसका अपेक्षित घनत्व है वो कितना होता है? तो इसका यहाँ पे राइट आंसर कितना हो जाएगा? एक पॉइंट जीरो तीन सात, यानी बी नंबर का ऑप्शन है यहाँ पे राइट हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है जो सेपरेटा दूध है उसका अपेक्षित घनत्व कितना होता है? एक पॉइंट जीरो तीन सात है सेपरेटा दूध का अपेक्षित घनत्व होता है। देखिए चौरासी नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, दूध का जमाव बिंदु यानी फ्रीजिंग पॉइंट कितना होता है ये आपसे पूछा गया है। फर्स्ट नंबर पे अपने पास ऑप्शन है माइनस चौवन डिग्री सेल्सियस, प्लस चौवन डिग्री सेल्सियस, फिर है माइनस छह सौ तीन डिग्री सेल्सियस और प्लस छह सौ तीन डिग्री सेल्सियस। तो दूध का जमाव बिंदु है या फ्रीजिंग पॉइंट है वो कितना होता है? तो ये होता है माइनस चौवन डिग्री सेल्सियस। फर्स्ट नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। तो अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, prevention of food additional act P F A A के अनुसार डबल टोन्ड जो दूध होता है उसका मानक मान आपसे पूछा गया है। सबसे पहले नंबर पे अपने पास ऑप्शन है वसा जीरो पॉइंट पाँच परसेंट और एस एन एफ आठ पॉइंट सात परसेंट, वसा एक पॉइंट पाँच परसेंट और S N F नौ पॉइंट जीरो परसेंट, वसा जीरो पॉइंट पाँच परसेंट और एस एन ई नौ पॉइंट जीरो परसेंट, वसा एक पॉइंट पाँच परसेंट और फिर यहाँ पे जो एन एफ ई है वो आठ पॉइंट सात परसेंट। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? तो prevention of food external act के अनुसार डबल टोन्ड जो दूध होता है उसका मान क्या हो जाएगा? वसा क्या होती है? एक पॉइंट पाँच परसेंट होती है और S N F नौ पॉइंट जीरो परसेंट होती है, यानी बी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। देखिए छियासी नंबर पे अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, कौन सी विधि दुग्ध दोहन से संबंधित है? ऑप्शन अपने पास है सकलिंग, कस्ट्रेशन, स्टीमिंग अप और फिस्टिंग। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फिस्टिंग विधि दुग्ध दोहन से संबंधित है। देखिए अपने सत्यासी नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, विपिंग क्रीम या मध्यम क्रीम होती है उसमें वसा कितनी होती है ये आपको बताना है। अट्ठारह से पच्चीस परसेंट, पैंतालीस से साठ परसेंट, पच्चीस से पैंतालीस परसेंट और साठ से पचासी परसेंट। तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? विपिंग या मध्यम क्रीम में वसा कितनी रहती है? तो मध्यम क्रीम में वसा रहती है पच्चीस से पैंतालीस परसेंट, यानी सी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। इसके अलावा बात करें यहाँ पे पतली क्रीम, तो पतली क्रीम होती है उसमें वसा कितनी रहती है? अट्ठारह से पच्चीस परसेंट वसा पतली क्रीम में रहती है। कौन सी क्रीम में? पतली क्रीम में वसा अट्ठारह से पच्चीस परसेंट रहती है। गाढ़ी जो क्रीम होती है उसमें वसा रहती है कितनी? पैंतालीस से साठ परसेंट। गाढ़ी क्रीम में वसा कितनी रहती है? पैंतालीस से साठ परसेंट। इसके अलावा मध्यम क्रीम में आपको पता ही है पच्चीस से पैंतालीस परसेंट वसा रहती है। तो नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे एक क्वेश्चन है, खारे पानी वाले क्षेत्रों में डेयरी बर्तनों की सफाई हेतु जटिल फॉस्फेट यानी टेट्राफॉस्फेट की कितनी मात्रा काम में ली जाती है ये आपको बताना है। दो परसेंट, पाँच परसेंट, आठ परसेंट, दस परसेंट। तो बताइए देखिए खारे पानी वाले क्षेत्रों में डेयरी बर्तनों की सफाई हेतु जटिल फॉस्फेट की मात्रा कितनी लेते हैं? तो कितनी लेंगे? दस परसेंट मात्रा अपन यूज में लेंगे। देखिए 89 नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, नई पशु गणना जो 2017-18 में की गई थी राज्य की कौन सी पशु गणना थी? यहाँ पे अपने पास ऑप्शन है अट्ठारहवीं, उन्नीसवीं, बीसवीं, इक्कीसवीं। तो वो कौन सी पशु गणना थी? बीसवीं पशु गणना थी 2017-18 में जो पशु गणना की गई थी वो। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, कौन सा पशु राजस्थान में सर्वाधिक पाया जाता है? आपको बताना है राजस्थान में कौन सा पशु सर्वाधिक पाया जाता है। गोवंश, भेड़, उसके बाद नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे है ऊँट और बकरी। तो बताइए देखिए कौन सा पशु है जो राजस्थान में सबसे ज्यादा पाया जाता है? तो कौन सा पशु है? ऊंट राजस्थान में सर्वाधिक पाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। भारत में सबसे ज्यादा ऊंट राजस्थान में पाए जाते हैं। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, भेड़ व बकरी के प्रौढ़ नर क्रमशः क्या कहलाते हैं? भेड़ व बकरी के प्रौढ़ नर आपको बताना है, रेम और बक, डोय और बक, विडर और बक और सो और बक। तो बताइए देखिए भेड़ और बकरी के जो प्रौढ़ नर होते हैं वो क्या कहलाते हैं? तो ये आपको ध्यान रखना है। भेड़ का जो प्रौढ़ नर होता है उसको तो अपन रेम बोलते हैं और बकरी का जो प्रौढ़ नर होता है उसको अपन क्या बोलते हैं? बक बोलते हैं। फर्स्ट नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पशु रुमंती का उदाहरण नहीं है? इनमें से आपको बताना है कि कौन सा पशु है जो रुमंती का उदाहरण नहीं है। सुअर, भेड़, बकरी, मवेशी। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुअर है, ये रुमंती का उदाहरण नहीं है। तो क्या होगा इसका? फर्स्ट वाला ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पशु बोविडी कुल के अंतर्गत नहीं है? बोविडी कुल के अंतर्गत कौन सा यहाँ पे देखिए पशु नहीं आता है? कैटल, भैंस, ऊंट, भेड़। तो बताइए देखिए बोविडी कुल के अंतर्गत यहाँ पे कौन सा पशु नहीं आता? तो ऊंट है, ये बोविडी कुल के अंतर्गत नहीं आता है। देखिए अपने पास क्वेश्चन है चौरानवे नंबर पे, बोस टोरसस में गुणसूत्रों की संख्या होती है। बोस टोरसस मतलब जो विदेशी गाय है उसमें गुणसूत्रों की संख्या आपसे पूछी गई है अड़तालीस, पचास, अट्ठावन, साठ। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बोस टोरसस, यानी विदेशी गाय में गुणसूत्रों की संख्या साठ होती है। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे एक क्वेश्चन है, निम्न में से गाय की कौन सी दुधारू नस्ल नहीं है? यहाँ पे अपने पास ऑप्शन है सिंधी, राठी, देवनी, अंगोल। तो बताइए देखिए इसमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अंगोल जो गाय की नस्ल है ये दुधारू नस्ल नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अपने पास क्वेश्चन है, भेड़ की कौन सी नस्ल हल्की श्रेणी में आती है? यानी आपको बताना है कि भेड़ की ऐसी कौन सी नस्ल है जो कि लाइट ब्रीड है। ऑप्शन यहाँ पे देखिए अपने पास दे रखा है सूरती, मुर्रा, मेहसाणा और नागपुरी। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? तो भैंस की जो सूरती नस्ल है ये हल्की श्रेणी में आती है। कौन सी नस्ल? सूरती जो भैंस की नस्ल है ये हल्की श्रेणी में आती है। नेक्स्ट देखिए अपने पास क्वेश्चन है, बकरी पालन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो ये देखिए यहाँ पे अपने पास ऑप्शन है मांस, दूध, मोहर और इसके अलावा यहाँ पे है ए और बी दोनों। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए और बी दोनों, यानी बकरी पालन का मुख्य उद्देश्य क्या है? मांस के लिए भी पालते हैं और दूध के लिए भी पालते हैं। तो ये ए और बी दोनों यहाँ पे सही हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, भेड़ प्रजनन केंद्र फतेहपुर सीकर में कब स्थापित हुआ था, ये आपको बताना है। भेड़ प्रजनन केंद्र फतेहपुर सीकर में भी है, तो इसकी स्थापना के बारे में आपसे पूछा गया है। ऑप्शन अपने पास है उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ तिरासी, नेक्स्ट अपने पास ऑप्शन है उन्नीस सौ छियासी और नेक्स्ट अपने पास उन्नीस सौ छियानवे। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा भेड़ प्रजनन केंद्र फतेहपुर सीकर में कब बना था? तो ये बना था कब? उन्नीस सौ तिहत्तर में। कब बना था? उन्नीस सौ तिहत्तर में बना था। ए वाला ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। देखिए अपने निन्यानवे नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पशु रोग जीवाणु जनित रोग नहीं है? इनमें से आपको बताना है कि कौन सा पशु रोग जीवाणु जनित रोग नहीं है। टिटनेस, बुर्सोलेसिस, थनैला और पाइका। तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? पाइका जो रोग है ये जीवाणु जनित रोग नहीं है। ये किसकी कमी से होता है? पाइका फास्फोरस की कमी से पशुओं में होने वाला रोग है। तो ये आपको ध्यान रखना है, पाइका फास्फोरस की कमी से होता है। सौ नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है, हे में नमी का प्रतिशत होता है। हे में आपको नमी प्रतिशत पूछा गया है। ऑप्शन अपने पास है पंद्रह परसेंट से कम, पंद्रह परसेंट से अधिक, पैंसठ परसेंट से कम और पैंसठ परसेंट से अधिक। तो बताइए देखिए हे में नमी कितनी होती है? हे में नमी होती है पंद्रह परसेंट से कम। कितनी होती है हे में नमी? पंद्रह परसेंट से कम होती है। इसके अलावा हे में शुष्क पदार्थ की मात्रा आपसे पूछ ले तो अस्सी से पिचासी परसेंट हे में शुष्क पदार्थ की मात्रा होती है। बात करें हे सबसे अच्छा किससे बनता है, तो हे सबसे अच्छा बरसीम और रिजके से बनता है। किससे बनता है? बरसीम और रिजके से सबसे अच्छा है बनता है। तो आज के अपने ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। यदि आपने फर्स्ट मॉडल पेपर नहीं देखा तो वो भी आप सोल्व कर लीजिएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बाकी और मिलते हैं अपन नेक्स्ट मॉडल पेपर में। जय हिंद, जय भारत।